हेलो स्टूदेंट्स दिस नीरज गुपता आए अब हम नेक्स्ट जो है आपकी लास्ट एंट्री जो है जनल एंट्री वाली वह आपको जनल वाउचर में एंट्री कर देते हैं जिसके अंदर हम जो हमारी लाइबिलिटी है अठारा हजार की जैसे मैंने बताया था दो इंप आफ ऑगुस्ट टूथाउजन सेवन्टीन राइट कंफिग्रेशन में चेक कर लें अलाव कैश अकाउंट्स इन जनल वाउचर्स येस या लड़ी येस दिखा रहा है हमारे को तो अभी प्रॉब्लम नहीं करेगा तो हम पहले ले ले लेते हैं अपनी लाइबिलिटी तो ह हमें इसके क्रेडिट्स देखने हैं सबसे पहले हमें CGST का ITC मिला है 9% वाला and that amount is 360 इसके बाद हमें मिला है 6% वाला CGST ITC at 6% ये जो गिफ्ट आइटम वाला था 180 और बाकी का पैसा हमें बैंक से देना है which is correctly calculated at 17,460 तो वैसे basically इसमें इतना ही है चेक नंबर मैंने दिया नहीं तो इसकी हो गई entry being CGST liability for July 2017 cleared मैं इसको accept कर दूँगा तो ये काम मेरा complete इसी डेट को मैंने similarly SGST liability भी clear करनी है का इसमें कोई काम नहीं है SGST liability ये भी वही 18,000 है मेरी जैसा मैंने पहले भी समझाया था इसमें हमारे को input tax credit मिलेगा SGST का 9% 360 similarly SGST का मुझे input tax credit मिलेगा 6% वाला जो gift items का था 180 और बाकी का पैसा मुझे bank से पे करना है जो इसने correctly calculate कर लिया 17,460 ठीक है I hope कि ये आपको clear होगा इसमें कोई खास मैंने से complicated entries आपको नहीं दिखाई है simple जैसा आपका general voucher बना हुआ था उसी तरह से आप देख रहे हैं यहाँ पर ये create हो गया 18,000 के against ये आपने दोनो input tax credit लिया है जब SGST के किया आपने entry तब ये दो input credit लिये अब इसके आगे की जो हमारी working है वो हम नया टेली software के साथ आपको सिखाएंगे जिसमें GST को टेली कंपनी ने incorporate किया होगा उसके हिसाब से हम आगे continue करेंगे थैंक यू